हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। आज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक में आपको बताने जा रहे हैं। आज का टॉपिक है कि पर्स में ऐसी कौन सी चीज़ें रखें जिन्हें रखने से हमारा पर्स हमेशा भरे रहे। तो दोस्तों, कहीं जाइएगा नहीं, क्या पता यह प्रभावकारी टिप्स आपको करोड़पति बनाने में मददगार सिद्ध हो। अपने पर्स में हमेशा luxmi mata की तस्वीर रखें। पर्स में luxmi mata की फोटो रखने से आपको शुभ फल प्राप्त होंगे और आपका पर्स हमेशा भरा रहेगा। कभी भी पर्स में माँ की खंडित फोटो ना रखें, इसे तुरंत नदी में प्रवाहित करके दूसरी फोटो पर्स में रख लें। पर्स में peepal ka patta रखने से भी आपको कभी धन की कमी नहीं होती। पीपल के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। पर्स में peepal ka patta रखने से सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। किसी शुभ मुहूर्त में पीपल के पत्ते को गंगा जल से धोने के बाद इसमें केसर से श्री लिखें और इसे अपने पर्स में कुछ इस तरह रखें कि यह किसी को ना दिखाई दे। अपने पर्स को हमेशा भरा रखने के लिए आप पर्स में shri yantra भी रख सकते हैं। यदि आप माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो आप अपने पर्स में छोटे आकार का shri yantra भी रख सकते हैं। यदि आप अपने पर्स में shri yantra रखते हैं तो ये यंत्र आपको सुख समृद्धि प्रदान करता है। पर्स में चावल के दाने रखने से भी पर्स कभी खाली नहीं रहता। चावल शुक्र ग्रह से संबंधित अनाज है और शुक्र ग्रह को सुख समृद्धि का कारक माना गया है, इसलिए पूजा पाठ में देवी देवताओं को तिलक करने के बाद चावल चढ़ाते हैं। माँ लक्ष्मी को चढ़ाए हुए चावलों को एक कागज में रखकर अपने पर्स में रखना चाहिए। इससे शुक्र ग्रह तथा माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। पर्स में कौड़ी और gomati chakra रखने से भी पर्स हमेशा भरा रहता है और आपको कभी भी धन धान्य की कमी नहीं रहती। पर्स में माँ लक्ष्मी जी से संबंधित और भी चीज़ें जैसे gomati chakra या समुद्री कौड़ी भी रख सकते हैं। इससे आपको धन का लाभ होगा। दोस्तों, यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।